फ्रेंड्स, मैं तारा अपने चैनल Home knitting से। फ्रेंड्स, आज हम इस स्वेटर का सेकंड पार्ट बनाने जा रहे हैं। फर्स्ट पार्ट मैंने अपलोड कर दिया था और सेकंड पार्ट मैं अपलोड करने जा रही हूँ। तो इस वीडियो में मैं आपको इस स्वेटर में मैंने कितनी लेंथ रखी है आर्म होल तक, गले से बनाना स्टार्ट किया था हमने और क्रोशिए से ये पैटर्न बनता है। तो आज मैं आपको इसमें डिज़ाइन सेट करना और इसकी लेंथ कितनी रखनी है वो भी सारा कुछ इसमें वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए बनाइए और स्टेप बाय स्टेप आप इसको सीखिए। तो ये मैंने जो स्वेटर में इसमें दो कलर का डिज़ाइन डाला हुआ है, ये मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक कलर में बनाया हुआ है। तो मैंने दो कलर में भी आपको बनाया, बनाना सिखाया आगे। तो चलिए बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने ये राउंड निकाल लिए हैं और यहाँ पे मैंने दो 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 करके निकाल लिए हैं। तो कम से कम मैंने यहाँ पे दो, चार, छः, आठ, दस, बारह और तेरह, तेरह राउंड निकालने के बाद चौदहवें राउंड पे आ गई हूँ। तो हम यहाँ पे लेंथ देख लेंगे क्योंकि हमने मोंडे की लेंथ देखनी है। तो यहाँ मोंडे की हमारी ये देखिए पौने छः के करीब मोंडे की लेंथ है, तो ये बहुत है। तो अब मैंने क्या करना है, मैंने चौदहवां राउंड यहाँ से ये मोंडे के पास से ले जाके यहाँ बैक साइड पे, ये बैक साइड है हमारी, तो बैक साइड पे ले गई हूँ। और ऐसे करके मेरे यहाँ पे फंदे भी बढ़ गए हैं। तो यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में बारह रखे थे, तो अब हम यहाँ गिनेंगे तो हमारे कम से कम यहाँ छब्बीस फंदे हैं इस तरफ। ये छब्बीस डबल क्रोशिया हैं, बारह से स्टार्ट किया था हमने और ये हमारे मोंडे के हैं, यहाँ भी बढ़ गए और बैक साइड में भी हमारे एक एक करके बढ़ गए दोनों साइड। तो बैक में हमने यहाँ पे हमारे यहाँ पे फिफ्टी टू बढ़े हैं, मतलब हमारे एक एक फंदा करके बढ़ा है। तो यहाँ पे हमारे चौदह चौदह फंदे इस तरफ बढ़े, चौदह फंदे इस तरफ बढ़े, अठाईस फंदे बढ़ गए हैं। और फिर यहाँ पे भी हमारे छब्बीस फंदे हैं, ये छब्बीस और ये छब्बीस आगे के फ्रंट के हैं। ये ये देख लीजिए एक बार ऐसे, ये ऐसे देख लीजिए यहाँ से। तो अगर मैं आपको यहाँ से मुंडा नाप के दिखाती हूँ यहाँ से, तो ऐसे तो साढ़े पाँच पौने छः के करीब आता है। तो हमारे दोनों फ्रंट और बैक में सेम फंदे होंगे, सेम डबल क्रोशिया होंगे। इस तरफ और इस तरफ हमारे छब्बीस इधर हैं, छब्बीस इधर हैं, और पीछे हमारे बैक साइड में फिफ्टी टू हैं। और बाजुओं में हमारे, बाजुओं में अगर गिनेंगे हम तो बाजू में एक बार गिन लेते हैं। यहाँ से दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस, अठतीस, चालीस और बयालीस। ये बयालीस, यहाँ पे बयालीस हो गए। यहाँ पे बयालीस है हमारे बीच में। ये देखिए हमने यहाँ तक इसको बनाया है। ये हमारी फ्रंट है और ये आर्म होल की है। तो अब हमने इनको जोड़ना है। अब हमने इसका नीचे का भाग बनाना है तो इसको कैसे जोड़ेंगे ये देख लीजिए। तो हम इसको ऐसे रखेंगे, यहाँ से यहाँ मिला देंगे। ये देख लीजिए, ऐसे आएगा, ये चीज़ यहाँ मिलेगी। तो हम क्या करेंगे, इस साइड हमने क्रोशिया डालना है, जो हमारा ये फंदा बड़ा हुआ है यहाँ डालेंगे। और ये वाली जो चैन है, ये वाला धागा, इसको हम खींच लेंगे ऐसे। खींचने के बाद ऐसे कर लेंगे, इसके अंदर से निकाल लेंगे। चाहे तो आप एक चैन बना लीजिए और आगे आप ऐसे ही यहाँ पे एक बार और बना लीजिए यहाँ पे। अब आपने इसके अंदर जाली नहीं बनानी है, जैसे हमने दो दो की यहाँ पे चैन बनाई थी, अब नहीं बनानी है, सिर्फ आपने यहाँ पे एक एक करके अब जाना है, बड़ा सॉरी एक एक डालते हुए जाना है। ये देखिए ये साइड हमारी जुड़ जाएगी, यहाँ पे हमारी आर्म होल आएगी, बाजू आएंगी। और अब मैं ये बैक साइड बनाते हुए यहाँ तक जाऊँगी, यहाँ तक, तो यहाँ तक मैं बना लेती हूँ। तो देखिए हम यहाँ आ गए बीच में, ये देखिए मेरी बैक साइड बन गई। अब हमने इनको जोड़ना है, यहाँ पे जोड़ेंगे इनको और ये साइड रहने देंगे, ये हमारी आर्म होल है। तो अब इनको कैसे जोड़ना है हमने, यहाँ पे मैं यहाँ पे एक और फंदा बढ़ा लूँगी, एक और डबल क्रोशिया बना लूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे नहीं बढ़ाया क्योंकि ये जुड़ गया है, तो यहाँ पे मैं बढ़ा लूँगी लेकिन जाली नहीं डालूँगी। यहाँ पे बढ़ाया और बाकी मैं डबल क्रोशिया बना दूँगी जैसा है यहाँ तक, यहाँ तक डबल क्रोशिया बना दूँगी।
तो ये देखिए, मैं यहाँ पे आ गई, ये फ्रंट वाली साइड है हमारी और ये हमारा आर्म होल है। यहाँ पे हमारी बाजू बनेगी। अब इसको भी हम ऐसे फोल्ड करेंगे। उससे पहले हमने क्या करना है, ऐसे धागा खींचना है और अपना क्रोशिया यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे हमने कोई जाली नहीं बनाई थी, यहाँ पे दो डबल क्रोशिया बढ़ाए थे हमने, आपको याद होगा, दो डबल क्रोशिया बढ़ाए थे। तो अब हमने क्या करना है, यहाँ पे भी एक डबल क्रोशिया बढ़ा लेना है। तो हमारे ये तीन डबल क्रोशिया हो गए, बढ़ गए इस वाले पैटर्न में। तो अब हमने यहाँ क्या करना है, इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे फोल्ड कर देंगे। एक बार आपको मैं दिखा देती हूँ, ऐसे फोल्ड करूँगी और यहाँ पे जो दो बढ़ाए थे उनके बीच में मैं क्रोशिया डाल दूँगी और इसको ऐसे खींच के टाइट कर दूँगी। तो ये हमारी दूसरी बाजू यहाँ से पता लग जाएगा और एक चैन बना दूँगी छोटी सी। तो ये देख लीजिए, अब हमने आगे जैसे हैं वैसे ये हमारे छब्बीस हैं फ्रंट साइड के, तो इनको छब्बीस को छब्बीस डबल क्रोशिया बना दूँगी इनका। तो मैं आगे सारे बना देती हूँ। जो हमारी लास्ट की तीन तीन चैन थी उसके अंदर डालेंगे और यहाँ पे तीन का दो और दो का एक हमने दूसरे कलर से करना है ये यहाँ पे। तो यहाँ देख लीजिए, एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो अब हमारी ये बाजू स्टिच हो गई दोनों। ये हम अलग से बनाएंगे, सिर्फ हम इतना बनाएंगे अब ये जो। तो मैं आपको यहाँ पे डबल क्रोशिया गिन के बताऊँ अगर, तो मेरे यहाँ पे मैंने तीन डबल क्रोशिया बढ़ाए थे, आपको याद होगा। दो मैंने यहाँ बढ़ाए थे और एक शायद, सॉरी, दो यहाँ बढ़ाए थे, एक यहाँ बढ़ाया था, तो हमने तीन बढ़ाए। तो हम फिफ्टी टू और फिफ्टी टू को, जो ये मेरे बैक के फिफ्टी टू हैं और इसको फिफ्टी टू को अगर काउंट करते हैं तो एक सौ चार आता है, वन हंड्रेड फोर आता है। तो उसके अंदर हम तीन और ऐड कर देंगे, तो मेरे एक सौ तीन डबल क्रोशिया है। यहाँ से लेके बाजू के छोड़ देंगे, ये पूरे लेके और ये यहाँ और फिर यहाँ। ये मेरे 107 डबल क्रोशिया हैं। तो 107 में मैंने अपना डिज़ाइन सेट करना है। ये डिज़ाइन मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखा है। बहुत ही सिंपल बनने वाला डिज़ाइन है, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार बता दूँगी। यहाँ चार की चैन बनाऊँगी क्योंकि थोड़ा इसको खींच लूँगी। वैसे मैं तीन की बनाती हूँ यहाँ पे, लेकिन धागा लगाया थोड़ा सा खींचेगा ये तो चार की बनाऊँगी। अब मैंने क्या करना है, डबल क्रोशिया लेके अब डिज़ाइन शुरू करने जा रही हूँ। तो अगले वाले में डबल क्रोशिया, उससे अगले वाले में भी डबल क्रोशिया, तो तीन डबल क्रोशिया हो गए हमारे। यहाँ से डिज़ाइन शुरू करूँगी, ध्यान से देख लीजिए। अब मैंने दो की चैन और यहाँ पे एक और दो छोड़ के तीसरे के अंदर डबल क्रोशिया, फिर दो की चैन, फिर दो छोड़ के तीसरे के अंदर डबल क्रोशिया। ये देखिए, दो यहाँ छोड़े, दो यहाँ छोड़े बीच में, तो हमारे पाँच में हो गए। तो अब हमने आगे छः डबल क्रोशिया और बनाने हैं। एक हमारे पास बन गया है और ये छः और बनाएंगे, तो हमारे ये तीन, चार, पाँच, छः और एक सात। यहाँ पे हमने सात डबल क्रोशिया बना लिए। फिर हमने वही दो की चैन और दो छोड़ के तीसरे के अंदर डबल क्रोशिया, फिर दो की चैन, दो छोड़ के तीसरे के अंदर फिर डबल क्रोशिया। तो यहाँ पे आ गए हैं देखिए बाजू की साइड। तो ये देखिए आपने यही रिपीट करते जाना है। यहाँ पे छः और बना लूँगी, एक हमारे पास बना हुआ है, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ देख लीजिए, छः और एक सात, सात बनाए। फिर दो की चैन, एक दो, दो छोड़ के तीसरे पे डबल क्रोशिया, दो छोड़ के फिर डबल क्रोशिया। तो आपने यही डिज़ाइन रिपीट करते जाना है। तो मैं आपको पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ यहाँ तक। पाँच, छः, सात। तो लास्ट में आ गए हम डिज़ाइन डालते हुए, दो की चैन, एक दो, फिर दो की चैन, एक दो, तीसरे के ऊपर डालेंगे।
और लास्ट में हमारी चैन के ऊपर। तो यहाँ भी हमारे तीन आ गए हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ से यहाँ डिज़ाइन डाल लिया पूरा। तो ये हमारा डिज़ाइन 107 डबल क्रोशिया में आया है, ये देखिए। देखिए, और डिज़ाइन मैंने बहुत ही सिंपल डाला है तो मैं इसका एक राउंड ऐसे ही बना लूँगी। सेम यही राउंड बनेगा अब इसके ऊपर। एक बार दिखा देती हूँ, एक, दो, तीन। तीन का बना के तो इसके ऊपर डालूँगी, दो हो जाएँगे, अगले के ऊपर डालूँगी तीन। तीन के ऊपर हमारे तीन ही रहेंगे और दो की चैन और इसके ऊपर हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। और फिर दो की चैन, फिर इसके ऊपर साथ में जो हमारे, ये देखिए, यही रिपीट करते जाना है अब हमने सात के ऊपर सात डबल क्रोशिए और जो हमारी ये डिब्बी बनी है वो वैसे ही बनती ही जाएगी। तो ये राउंड मैं पूरा ऐसे का ऐसे ही निकाल लूँगी। एक सौ सात चैन सॉरी एक सौ चार सात डबल क्रोशिया में मेरा ये डिज़ाइन बन के आया है। साइडों में मैंने तीन तीन निकाल दिए तो बिल्कुल सेट होके आया है। तो अब मैं पूरा राउंड ऐसे ही निकाल के फिर दिखाती हूँ आपको। तो ये लास्ट के दो का एक करेंगे इस ऊन से, क्योंकि हमने दो कलर लगा रहे हैं। तो ये देखिए, इससे करूँगी थोड़ा सा ढीला करके। तो यहाँ देखिए मेरा डिज़ाइन, ये दूसरा राउंड था। अब मैं धागा चेंज करके यहाँ पे चार की जाली लूँगी, सॉरी चार की चैन लूँगी और इसको पलट लूँगी। अब हमने क्या करना है, तीन के ऊपर तीन हमने डबल क्रोशिया बनाने हैं जैसे दिखाई दे रहे हैं। और अब इनके अंदर भी मैंने दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। दो बार बनाए, एक इसके ऊपर बनाना है, तीन और दो फिर इसके अंदर बनाने हैं। पाँच के ऊपर हमने पाँच डबल क्रोशिया बनाने हैं, लेकिन जो हमारी जालियाँ थी उनके अंदर भी हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। और अब मैंने क्या करना है, अब यहाँ पे भी हमने एक डबल क्रोशिया बनाना है। सातवां जो ये हमारी सात डबल क्रोशिया बनाई थी, पहले में हमने एक डबल क्रोशिया बना देना। अब यहाँ डिज़ाइन चेंज करना है, ये डिज़ाइन इसके ऊपर आएगा। तो अब कैसे करेंगे, यहाँ मैंने एक डाल दिया, अब दो चैन लेंगे। दो चैन लेने के बाद एक दो छोड़ देंगे और तीसरे के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो की चैन ले ली, फिर हमने दो किया और फिर एक दो छोड़ के तीसरे के ऊपर डबल क्रोशिया ऐसे बनाएंगे। ये देखिए, तो ये हमारा पैटर्न, ये पैटर्न यहाँ बीच में आ गया। अब हमने ये देखिए जाली यहाँ डाली, अब दो इसमें डाल लेंगे हम, एक और दो, दो डाले तो हमारे ये तीन हो गए, तीन और एक इसके ऊपर बनाएंगे चार, चार बनाए और दो इसके अंदर बनाएंगे, तो ये चार और दो छः हो गए। और अब एक यहाँ बनाएंगे सात। तो हमारे जो हमने यहाँ सात बनाए थे वो यहाँ पे हो गए और ये जाली यहाँ पे आ गई। आपने ऐसे ही करना है। अब दो छोड़ के तीसरे के ऊपर देखिए, फिर दो छोड़ के और दो जालियाँ लेके ये देखिए। तो डिज़ाइन बहुत ही आसान है बिगनर के लिए, खासकर बिगनर के लिए बना रही हूँ क्योंकि बिगनर हैं जो उनको डिज़ाइन डालने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो ये उनके लिए है। पांच आपके ये हो गए और एक एक साइड का हो गया, तो सात यहाँ पे आपके यहाँ पे एक। तो आपने अभी यही रिपीट करते जाना है, सात के ऊपर ऐसे आपने ये डिज़ाइन सेट करना है और फिर आपने एक राउंड सेम निकालना है यही वाला। तो मैं निकाल के दिखाती हूँ। ये लास्ट पे आ गए हम और लास्ट में यहाँ तीन का दो और दो का एक हम इससे करेंगे, इससे, और यहाँ पे चार की चैन बनाएंगे। तो ये देख लीजिए मेरा पैटर्न कुछ इस तरह आ रहा है। ये डिज़ाइन यहाँ पे आ गया बीच में। और अब हमने क्या करना, सेम ऐसे ही वाइट कलर में यहीं पे आएगा ये डिज़ाइन। आपने कुछ नहीं करना, आगे कंटिन्यू आपने ऐसे ही रखना है। ये डिज़ाइन अब ऊपर बनेगा और ये वाला ब्लू कलर में जो फिर उससे ऊपर बनेगा। तो ऐसे ही आपने कंटिन्यू रखना है। यहाँ पे भी हमने अगले तीन डबल क्रोशिए बनाएंगे, एक एक करके बनाया। फिर हमने यहाँ पे एक दो, दो की चैन बना के एक दो छोड़ के तीसरी डबल क्रोशिए पे एक बनाना, फिर दो की चैन करेंगे, एक दो छोड़ के इसके ऊपर बनाना। ये देखिए, और बीच में दो बनाएंगे जहाँ पे जाली है, और फिर इसके ऊपर बनाएँगे एक डबल क्रोशिया, फिर यहाँ पे दो बनाएँगे और फिर एक यहाँ बनाएँगे। ये देखिए, दो दो राउंड निकालने के बाद आपका कुछ इस तरह से डिज़ाइन आएगा। तो मैंने ये ऑलरेडी वैसे डिज़ाइन डाल रखा है, अपने चैनल पे बता रखा है, वो एक कलर में है लेकिन ये दो कलर में है, तो आपको मैंने बता दिया कि कैसे आपने बनाना है। तो ये देखिए मैंने इसकी लंबाई पूरी कर ली है और एक बाजू भी बना दी है। तो लंबाई मैंने कितनी पूरी की है वो मैं आपको ऐसे दिखा देती हूँ। तो ये मेरे दो दो के राउंड थे, तो मैंने इनको दो ये राउंड, दो ये चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस और बाईस। बाईस राउंड बनाने के बाद मैंने यहाँ पे ये देख लीजिए डबल क्रोशिए दो बार दो राउंड में बनाया। जैसे ये दो दो थे लेकिन यहाँ पे मैंने डिज़ाइन नहीं डाला, लास्ट में आके मैंने डबल क्रोशिया ऐसे ही बना दिया। यहाँ पे जो तीन थे इनके ऊपर तीन बना दिए, यहाँ दो, इसके ऊपर एक, आगे दो, फिर आगे जैसे सात थे उनके ऊपर एक एक करके सबके ऊपर ऐसे ही डबल क्रोशिया बना दिया। तो ये हमारी थोड़ी सी किनारी बन गई। तो इसकी लेंथ अगर मैं इंची टेप से नापती हूँ तो यहाँ से यहाँ से आई यहाँ तक, तो कम से कम ये चौदह इंच के करीब बना हुआ है, चौदह इंच लंबाई है इसकी। और अब बाजू की दिखा देती हूँ आपको, क्योंकि मैंने बाजू बनाना बताना है अभी आपको। तो बाजू की लंबाई मैंने यहाँ से नापूँगी गले से और यहाँ तक, तो साढ़े ग्यारह के लगभग हमारी बाजू की लंबाई है। तो आप इससे थोड़ी बड़ी रखना चाहें तो एक दो और यहाँ पे डाल लें, वरना ये एक से दो साल के बच्चे के लिए परफेक्ट।